हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel free education by PK Mehta में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Simplification के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में, जो कि अक्सर किसी न किसी एग्जाम में आपसे पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने प्रश्न लिया हुआ है थ्री, देखिए तीन बट्टे में क्या है, एक का स्क्वायर इंटू टू का स्क्वायर प्लस पाँच बट्टे में दो का स्क्वायर इंटू थ्री का स्क्वायर। इसी प्रकार सेवन अपॉन क्या है, थ्री का स्क्वायर इंटू फोर का स्क्वायर प्लस ये क्या है, अनंत तक गया हुआ। डॉटेड का मतलब क्या होता है आपका, अनंत तक गया है। पूछिए अब किसके बराबर है, आपके ऑप्शन दिए हुए ए एक, बी दो, तीन और चार। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न हम लोग करेंगे क्या, बिल्कुल भी लॉन्ग मेथड प्रयोग नहीं करेंगे। इसको करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ट्रिक्स का प्रयोग करने वाले हैं। ठीक है, क्या करेंगे हम लोग, ट्रिक्स इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखें हम लोग क्या, तीन बट्टे में क्या है, एक स्क्वायर इंटू दो स्क्वायर। इसको हम लोग किस प्रकार लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, एक बट्टे में एक का स्क्वायर माइनस एक बटे में दो का स्क्वायर। इसको इस प्रकार लिख सकते हैं। ठीक है, कैसे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। ठीक है, अगर हम लोग इन दोनों का एलसीएम निकालें, एक का स्क्वायर इंटू दो का स्क्वायर का, तो आपका एलसीएम क्या निकल कर आएगा हमारा, एक का स्क्वायर इंटू दो का स्क्वायर, यही तो होगा। जब हमारा एलसीएम नहीं निकलता है तो क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो दोनों का हर का हम लोग क्या किया, मल्टीप्लाई, हमारा लसा निकल गया। अब क्या करेंगे हम लोग, इसको करते हैं इसमें मल्टीप्लाई। फॉर एग्जाम्पल इससे भाग करेंगे हम लोग तो ये तो कट जाएगा, टू का स्क्वायर बचेगा। टू का स्क्वायर इसमें करेंगे वन में, तो टू का स्क्वायर इंटू वन, टू का स्क्वायर होगा। और टू का स्क्वायर का वैल्यू आपको पता होना चाहिए कितना होता है, फोर। फिर माइनस करेंगे, एक के स्क्वायर का वैल्यू एक होता है, एक गुने में एक करेंगे कितना होगा, एक होगा। अब देखें आप लोग तो तीन बटे में एक का स्क्वायर बटे में दो का स्क्वायर तो प्राप्त हुआ हमारा, हुआ ना। इसी प्रकार हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक इसी प्रकार इसको, इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, पाँच बटे में है आपका कितना है, दो बटे में चार है। तो इसको भी लिखेंगे क्या हम लोग, एक बटे में दो के पावर दो माइनस एक बटे में तीन के पावर दो। कोई दिक्कत नहीं, आप बटे में अंश में एक लिखेंगे। ठीक है, यहाँ भी क्या होगा, प्लस है तो प्लस, इसको भी लिखेंगे क्या हम लोग, एक बटे में तीन के पावर दो माइनस का एक बटे में चार के पावर दो, प्लस है तो इन्फिनाइट तक चलेंगे इसको लेकर, इनफाइनाइट तक। ठीक है, कोई इसका अंत नहीं है। यहाँ तक में आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए अब यहाँ पे ट्रिक क्या है, ध्यान देंगे आप लोग, मतलब गौर से देखें अगर हम लोग, यहाँ बीच में होगा प्लस का साइन है तो ब्रैकेट को आप हटा भी सकते हो, नहीं भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ध्यान से देखेंगे हम लोग, ये क्या है आपका एक बटे में एक का स्क्वायर जो आपका माइनस में है, है ना, और ये क्या है एक बटे में एक का दो का स्क्वायर क्या है, प्लस में है, तो आप इसको सिंपली काट सकते हैं।
काट सकते हैं ना। ठीक इसी प्रकार एक बटे में तीन का स्क्वायर माइनस में है और एक बटे में तीन का क्या प्लस में है, यानी कि ये भी आपका कट जाएगा। यानी कि इस पर ये भी कटेगा, ये भी कटेगा, कटते कटते आपका अंत तक पूरा बिल्कुल साफ हो जाने वाला है। ठीक है, तो अंत में क्या बचेगा आपका, केवल और केवल एक बटे में क्या बचेगा, इनफाइनाइट बचेगा हमारा। ठीक है, और यहाँ पे क्या बचेगा हमारा, एक बटे में एक स्क्वायर बचेगा आपका। देख पा रहे हैं आप लोग, पहले में क्या बचेगा हमारा, एक बटे में एक का स्क्वायर, और क्या बचेगा, माइनस का साइन बचेगा आपका। ठीक है, और अंत में क्या बचेगा आपका, एक बटे में इनफाइनाइट का स्क्वायर बचने वाला है। क्लियर है। अब बताइए कि एक का स्क्वायर कितना होता है, एक, और एक से एक में भाग करेंगे तो हमारा एक ही तो होगा, होगा ना। और एक बटे इनफाइनाइट का स्क्वायर भी इनफाइनाइट होता है, और इनफाइनाइट में किसी भी संख्या, सॉरी इनफाइनाइट से किसी भी संख्या में भाग देते हैं उसका वैल्यू कितना होता है, जीरो, यानी कि एक माइनस जीरो करेंगे। ठीक है, इसका जो वैल्यू होगा आपका, इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। ठीक है, इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। तब एक में से आप जीरो को माइनस करेंगे तो आपका आंसर कितना आएगा हमारा, एक ही तो आएगा, और यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा हमारा, सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। तो हमारा अगला प्रश्न है, आप देख पा रहे हैं, प्रश्न है कि चार दशमलव तीन पर क्या आपका बार, ठीक है, इसको हम लोग मोड भी पढ़ते हैं इंग्लिश में, ठीक है, प्लस पाँच पॉइंट थ्री पे बार आपका है, फिर टू प्लस थ्री का बार है, का मान आपका क्या होगा, मान आपसे पूछ रहा है। ठीक है, देखिए बहुत ही सिंपल है। ठीक है, कन्फ्यूजन क्या है यहाँ पे, बार वाले संख्या को लेकर के। ठीक है, तो बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होना है, बहुत ही आसान बताने वाले हम लोग। ठीक है, यहाँ पे 4.3 समझिए, आप लोग बार को थोड़ा देर के लिए भूल जाइए। 4.3 का मतलब क्या होता है, तो 4.3 का जो मतलब होता है आपका, अगर हम चार में पॉइंट थ्री को ऐड कर दें तो हमारा आंसर कितना होगा, 4.3 ही तो होगा, होगा ना। इसी प्रकार हम लोग क्या करेंगे, इस 4.3 पे जो बार है इसको लिखेंगे हम लोग क्या, 4 प्लस जो पॉइंट थ्री है ना, पॉइंट थ्री आप देख रहे हैं यहाँ दशमलव के बाद है, है ना, यहाँ पे लगा हुआ बार, तो कुछ नहीं करना है, दशमलव के बाद जितनी भी संख्या होते हैं और जिस पे बार लगाता है, सिर्फ एक अंक पे बार है तो हम लोग क्या लिखेंगे, नाइन, एक एक बार नौ लिखना है। अगर दो संख्या बार रहेगा तो हम दो बार नौ लिखेंगे, तीन संख्या बार रहेगा तो तीन बार नौ लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, प्लस फिर क्या आपका पाँच, यहाँ भी क्या होगा, दशमलव के बदले प्लस डालेंगे हम लोग, दशमलव के बदले होता है प्लस, याद रखेंगे। फिर यहाँ पे क्या आपका तीन, और बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा नाइन, क्योंकि एक ही अंक है। इसी प्रकार टू फिर यहाँ पे क्या होगा टू प्लस यहाँ पे क्या होगा आपका थ्री अपॉन नाइन, नहीं तो होगा। अब देखिए ये क्या आपका सबके सब टू फाइव और फोर ये सबके क्या है पूर्णांक है, है ना। इसको आप काट सकते हैं, तीन एक कम तीन, तीन तीन नौ, यहाँ भी काट सकते तीन एक कम तीन, तीन तीन नौ, यहाँ भी काट सकते तीन एक कम तीन और तीन तीन नौ, ठीक है। और आपको हम बताए थे कि पूर्णांक का भिन्न जो जोड़ते हैं हम लोग कैसे जोड़ते हैं, ट्रिक से। सभी पूर्णांक को एक जगह जोड़ते हैं। चार प्लस पाँच कितने होते हैं नौ, नौ प्लस दो कितने होते हैं ग्यारह, यानी कि इसको लिखेंगे हम लोग क्या ग्यारह, प्लस है तो प्लस करेंगे। अब सभी भिन्न को एक साथ जोड़ेंगे, देखेंगे आप लोग एक बटे तीन प्लस एक बटे तीन प्लस एक बटे तीन। ट्रिक क्या होता है, जब सबका हर क्या हो समान हो, हर देखिए यहाँ पे तीन है, यहाँ भी तीन है और यहाँ भी क्या है तीन है, तो अगर जोड़ में रहेगा तो अंश को जोड़ देंगे, घटाव में रहेगा तो अंश को आपस में घटा देंगे, लेकिन सबके सब क्या है यहाँ पे जोड़ में है, हर सेम है तो अंश को आप जोड़ देंगे। तो एक प्लस एक प्लस एक कितना होगा आपका तीन हो जाएगा, और बटे में आपका एलसीएम तो तीन ही होने वाला है, तीन का एलसीएम, ठीक है। और तीन बट्टे तीन को आप कट करेंगे तो आपका कितना बार में कटेगा एक बार में, और एक बटे एक का वैल्यू कितना होता है एक। इस प्रकार हमारा आंसर जो होगा ग्यारह प्लस एक इज इक्वल टू कितना होगा हमारा आंसर बारह, और यही जो होगा हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपका समझ में आएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। तो हमारा अगला प्रश्न है, आप देख पा रहे हैं, इसको आपको सॉल्व करना है और इसका आंसर जो है फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए बच्चे क्या करते हैं, अक्सर इसके बटे में एक डालेंगे और भिन्न की घटा की तरफ सॉल्व करेंगे, या फिर 61 को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसको हटाएंगे, फिर आंसर देंगे, जो कि आपको लंबा समय लेने वाला है, ठीक है। हम लोग इसको करेंगे ट्रिक से सॉल्व। इसको सॉल्व करने से पहले आप लोगों को एक प्रश्न का जवाब दीजिए। मैंने यहाँ पर लिखा है कितना सोलह, ठीक है, माइनस कर दिया मैंने आपको फोर अपॉन सेवन, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसको सॉल्व करने का एक शॉर्ट ट्रिक समझ लेंगे आप लोग। इस सोलह को आपको लिखने कैसे हैं, पंद्रह प्लस का वन, सोलह ही तो होगा। अब फिर करने आपको क्या, माइनस फोर बाई सेवन, ठीक है। इतना करने के बाद क्या करते हैं हम लोग, इसको अलग समझेंगे और इनको एक साथ ले लेंगे। अब बताइए इसको सॉल्व कैसे करेंगे हम लोग, सात गुने में एक करेंगे सात, सात में से चार घटाएंगे कितना होगा तीन होगा ना, सात में से चार घटाएंगे तीन, और तीन बटे कितना होने वाला है सात, यानी कि इसको हम लोग क्या लेंगे पंद्रह प्लस का तीन बटे में सात, और यही जो होगा आपका फाइनल क्या हो जाएगा आंसर होगा, सॉरी माइनस, ठीक है, यही क्या होगा फाइनल आंसर होने वाला है, ठीक है। इसी प्रकार हम लोग क्या करेंगे उस वाले प्रश्न को भी सॉल्व करेंगे। चलिए हमारा अगला प्रश्न है आपका ये आपका इस Simplification के प्रश्न है, इसको आपको सॉल्व कर इसका आंसर देने हैं, ठीक है। तो आपको क्या करेंगे आप लोग, इसको इस साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस करेंगे, फिर आंसर देंगे, ठीक है। तो आपको इतना लंबा प्रोसेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसको करेंगे हम लोग ट्रिक से। ट्रिक क्या ध्यान देंगे, अगर हम लोग मान लीजिए यहाँ पर लिखते हैं कितना, तेरह माइनस टू बटे में फाइव कर देता हूँ, ठीक है। इसको सॉल्व कैसे करें, देखिए ये भी प्रश्न कुछ इसी प्रकार है, ये थोड़ा छोटा, ये कितना है बड़ा है। इसको सॉल्व करते हैं पहले हम लोग। तो तेरह को क्या लिख सकते हैं हम लोग, बारह प्लस का वन, फिर क्या है माइनस का टू बाई फाइव, तो टू बाई फाइव लिख सकते हैं ना। तो आपको क्या करना है, इस वाले को एक साथ पकड़ने हैं, अलग सॉल्व करने हैं, ठीक है। बारह को आप इसी तरह छोड़ दीजिए, बारह पाँच गुने में एक करेंगे कितना होगा पाँच, अब पाँच में से दो को माइनस करेंगे कितना होगा तीन, और इसका आंसर जो होगा आपका तीन बटे में पाँच, यानी बारह पूर्णांक तीन बटे में पाँच इसका आंसर हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार इस प्रश्न में क्या करना है आपको, एक माइनस करने वाले हैं जो भी यहाँ पूर्णांक है, यानी कि करना क्या है six seven eight four five, यहाँ पे सिक्स में से एक आप माइनस कर लेंगे, कितना बचेगा आपका फाइव, ठीक है। और प्लस में इसी वन को आप यहाँ पे ऐड कर देंगे, ठीक है, प्लस में वन को, इसको ब्रैकेट में नहीं घेरना है लेकिन घेर देते हैं समझाने के लिए। माइनस का फिफ्टी एट है तो फिफ्टी एट अपॉन कितना है सिक्सटी वन, तो सिक्सटी वन। और आपको इसको सॉल्व करने का ट्रिक पता है, sixty one into sixty one minus करें कितना फिफ्टी एट बचेगा आप कितना थ्री, यानी कि जो आपका आंसर होने वाला है क्या होगा six seven eight four five five, sixty one में से फिफ्टी एट को माइनस करेंगे कितना होगा आपका थ्री, और बटे में कितना होगा सिक्सटी वन। इस प्रश्न का जो आंसर होगा आपका यही होने वाला है, यही क्या होगा आपका फाइनल आंसर होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।